Ajmer संसदीय सीट पर congress और भारतीय जनता पार्टी सहित निर्दलीय उम्मीदवार लगातार प्रचार प्रसार कर रहे हैं. Ajmer lok sabha seat पर जो रौनक है चुनाव की वो साफ तौर पर नजर आ रही है. भारतीय जनता पार्टी से दोबारा bhagirath chaudhary को भारतीय जनता पार्टी का प्रत्याशी बनाया है. उन्होंने पिछली बार जो लोकसभा प्रत्याशी थे रिजू झुंझुनवाला, उनको करीब चार लाख से ज़्यादा मतों से हराया था. वहीं इस बार congress के प्रत्याशी रामचंद्र चौधरी, जो कि पिछले तीस साल से अजमेर डेयरी के अध्यक्ष रह चुके हैं, congress ने उन पर दाव खेला है. दोनों ही पार्टी के जो उम्मीदवार हैं वो लगातार गांव-गांव, धानी-धानी जाकर पंचायत से लेकर विधानसभा तक अपना अपना चुनाव प्रचार कर रहे हैं. वहीं रामचंद्र चौधरी पिछले राजस्थान सरकार की जो योजनाएं थी, विकासशील योजनाएं और जो कार्य थे, उनके दम पर वोट मांग रहे हैं. वहीं bhagirath chaudhary केंद्र सरकार के जो विकासशील योजनाएं थी, जो मोदी की जो गारंटियां थी, उस पर चुनाव लड़ रहे हैं. मैं खड़ा हूं आज अजमेर के तोपदड़ा इलाके में, जहां पर जो लोग हैं उनसे हम बात कर लेंगे कि वह किस तरीके से इस चुनाव को देखते हैं और क्या अपने मत का प्रयोग और किस पार्टी के लिए और किस उम्मीदवार को ये पसंद करते हैं. आ, अंकल, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है कन्हैया लाल।
कन्हैया लाल जी, ये बताएं, काफी चुनाव आपने देख लिए, इस बार किस तरीके से चुनाव देखते हैं आप?
चुनाव इस तरह अभी बराबर की टक्कर चल रही है।
हम्म
अभी जब तक मतलब अभी जहाँ तक है मतलब bjp का ही जोर चल रहा है है ना, तो ये आएगी।
जी
वैसे ये काम भी थोड़ा करा है इन्होंने, बस इतना ही बोलना।
हम्म अच्छा, तो क्या जो राजस्थान सरकार थी उनके काम से आप नाराज खुश नहीं हो जो पिछले?
नहीं नहीं, अभी चार तीन चार दस साल से तो यही है ना, तो काम तो यही कर रही है ना, इसलिए।
हम्म जी जी।
और
अच्छा, एक तो क्या काम है ऐसे जिससे कि आपको लगता है कि वो ही आनी चाहिए?
आप आने तो देखो यही चाहिए, क्योंकि इसने थोड़ा बहुत काम करा।
हम्म
अभी लोगों को जैसे अनाज दे रहा है या कुछ और भी काम कर रहे हैं, जैसे राम मंदिर है का, तो यही आनी चाहिए।
जी भाई साहब, क्या नाम है आपका? सर गोपाल जी, आने वाला lok sabha chunav है, दोनों ही पार्टियां दमखम लगा रही है, दोनों ही बुजुर्ग हैं, सबसे बुजुर्ग रामचंद्र चौधरी हैं राजस्थान के अगर प्रत्याशी माने, किस तरीके से देखते हैं आने वाली पार्टी कैसी होनी चाहिए, कैसा सांसद होना चाहिए?
गोपाल। हाँ जी भाई, आज राजस्थान में और पूरे देश में समझो आप, सिर्फ मोदी के अलावा किसी नेता को नहीं जानते ज़्यादा।
हम्म
अच्छे काम कर रहे हैं। अभी मोदी जिस प्रकार से काम कर रहा है देश के अंदर, बहुत शानदार काम कर रहा है। बस थोड़ी सी नेताएं लोग जो है ना, वो कुछ गड़बड़ी है, किसी पार्टी का हो गया, congress का हो गया, bjp का हो गया, क्या हम तो मोदी को देख के वोट देते हैं, और किसी भी खड़ा हुआ उसको, कोई भी खड़ा हुआ तो मोदी को ही देगा वोट।
हम्म अच्छा, कहने का मतलब आप प्रत्याशी के रूप में मोदी को देखते हैं?
मोदी को देखते हैं और किसी को नहीं देखते, किसी को भी खड़ा कर दो।
हम्म यानी खुद प्रत्याशी की खुद की छवि कुछ नहीं है मोदी जी के आगे।
मोदी के आगे कुछ भी नहीं है किसी की, सिर्फ मोदी को देख के पब्लिक वोट देती है।
अच्छा अच्छा, एक दो काम ऐसे जो बिल्कुल
बहुत शानदार काम है हमारे, कई काम नहीं हुए हैं। जैसे हमारे तोपदड़ा का ब्रिज है, आज तक बना ही नहीं है। यहाँ की पब्लिक इतनी परेशान है यहाँ के ब्रिज से कि ब्रिज ही पास नहीं हो रहा, पास है मगर नहीं बन पाया।
अंडरपास ही रह
ये नहीं अंडर या आज हाँ,
यहाँ पर सेकंड
जी जी
कांग्रेस के टाइम में भी पास हुआ था, बीजेपी के टाइम में भी पास हुआ था। और जो ये ब्रिज बनाए हैं ना मार्केट में, सारे ख़राब कर दिए, पूरे रोड का सत्यानाश कर दिया।
हाँ
जबकि तोपदड़े में बहुत जगह विकास है, आप चाहते तो तोपदड़े से निकाल सकते थे ब्रिज, कई जगह से निकाल सकते थे, मगर आपने पूरे शहर का सत्यानाश कर दिया कच्चे रोड।
जी बिल्कुल। देखिए स्थानीय मुद्दे हैं जो काफ़ी हावी होते हैं प्रत्याशियों के लिए और आम लोगों के लिए, कि जैसा कि इन्होंने बताया तोपदड़ा का एक ब्रिज है जो काफ़ी टाइम से अटका पड़ा है, आज भी नहीं हुआ। राजस्थान में कांग्रेस की सरकार रह गई, केंद्र में बीजेपी की सरकार रह गई। क्या कहना चाहेंगे इस बार लोकसभा चुनाव को लेकर?
सर, स्थानीय विधायक ने तो जो पहले पानी भरता था, परंतु अब मशीन लगा के पानी है ना टूटता है, तो अब है ना वो समस्या नहीं है। बीस साल पहले पानी की समस्या खूब थी तोपदड़ा के अंदर, परंतु हमारे जो विधायक है अनीता बघेल जी, उन्होंने तोपदड़ा के अंदर पानी की टंकी बनवाई है, जब से हमारा पानी खूब आता है यहाँ पर, ठीक है ना। रोड है, रोड भी अनीता बघेल जी ने बनवाया है। स्थानीय विधायक ने काम करा है, ऐसी बात नहीं काम नहीं करा है, काम करा है। जो पुल का जो मैटर है, जो पानी भरता है, वहाँ पर अब मशीन लगती है, अब पानी बिल्कुल भी नहीं भरता है। पहले किसी ज़माने में पानी भरता था, परंतु अब पानी बिल्कुल भी नहीं भरता। हमारे स्थानीय विधायक ने काम करा, इसलिए हम बीजेपी को वोट देंगे बिल्कुल, अब की बार चार सौ पार।
बिल्कुल देंगे, बिल्कुल। यहाँ पर देखिए वो जो नारा जिसका इंतजार था अब की बार चार सौ पार, वो इन भाई ने बता दिया है। यहाँ पर कुछ और लोग भी हैं। चुनाव को देखते हैं कैसे दोनों ही कद्दावर नेता हैं। राजस्थान में कांग्रेस की सरकार रही, केंद्र में बीजेपी की सरकार रही। अब आप कैसा सांसद चाहते हैं जो आपसे व्यक्तिगत मिले और आपके जो कार्य हैं क्षेत्र के वो कराएं?
देखिए, अभी जो सांसद का चुनाव लड़ रहे हैं भागीरथ जो चौधरी, भागीरथ जी और ये रामचंद्र जी दोनों, लेकिन पहले भी जैसे भागीरथ जी हैं वो जन जन की मिलते रहते हैं, सुनते रहते हैं, इस मारे वोट उन्हों को ही दिया जाएगा, बीजेपी को ही वोट जाएगा, ठीक है ना। और विकास के काम को लेकर है तो ऐसी बात नहीं, उन्होंने आज मेड़ता रोड जो लाइन चालू पास करवा दी है, क्या उसको लेते हुए इनको बहुत बहुत आगे वोट मिलने की उम्मीद ज़्यादा है। और वैसे भी बीजेपी की सरकार बनना तय है और अजमेर जिला वैसे ही बीजेपी का गढ़ हैगा।
जी बिल्कुल। यहाँ पर देखिए अगर अजमेर संसदीय क्षेत्र की बात करें, आठ विधानसभा आती है और आठ में से सात विधानसभा सीट बीजेपी के पाले में है। एक सीट जो कि किशनगढ़ की, जो कि विकास चौधरी बीजेपी से बागी होकर उन्होंने चुनाव लड़ा और वह कांग्रेस से प्रत्याशी रहे और यहाँ पर उन्होंने सुरेश टांक और विधायक जो प्रत्याशी थे bhagirath chaudhary उनको हराया। तो कुल मिलाकर आठ में से एक सीट कांग्रेस के पास है और सात बीजेपी के पास है। तो ये कह सकते हैं कि अजमेर संसदीय क्षेत्र अभी बीजेपी का गढ़ माना जा रहा है। हालांकि जो चुनाव होंगे, मतदान होंगे, जो रिजल्ट आएगा वो बाद में पता करेंगे। उसके पहले और भी जो लोग हैं उनसे हम बात कर लेते हैं। भाई साहब, सांसद के चुनाव हैं, स्थानीय जो मुद्दे हैं वो हावी रहने वाले हैं? क्या काम आपके क्षेत्र में हुए, नहीं हुए, कैसे देखते हैं इस चुनाव को?
देखिए, ये चुनाव कोई पार्षद या विधायक के लोकल चुनाव नहीं है, ये देश का चुनाव है।
जी
हमें ऐसी पार्टी चुननी है जो देश को आगे ले जावे, तो उसमें bjp के अलावा हमें कोई दूसरा चारा दिखता नहीं।
जी।
आज मोदी ने देश को जिस विश्व में जिस कंडीशन पर खड़ा करा है वो आज से पहले कभी नहीं हुआ। और विकास की बात है तो आप देखो कि देश में जगह जगह हाईवेज बन रहे हैं, ब्रिज बन रहे हैं, सब तरीके से तरक्की हो रही है, मेट्रो आ रहा है, सब कुछ आ रहा है, इलेक्ट्रिक बसें चलने की, गडकरी साहब ने इलेक्ट्रिक बसें चलने की बात कही है। तो ये है कि हमें इस चुनाव में लोकल मुद्दा छोड़ के देश के विकास के बारे में सोचते हुए bjp को वोट देना है।
और भी कुछ लोग हैं, उनसे जान लेते हैं। इस बार लोकसभा चुनाव है, कद्दावर नेता दोनों ही बड़े माने हुए हस्तियां हैं, कद्दावर हैं दोनों ही अपनी अपनी पार्टी के, तो कैसे देखते हैं इस चुनाव को?
ये चुनाव को मोदी जी की वोट में देखते हैं, मोदी जी की तरफ है। मोदी जी की जो योजनाएं हैं, जो उन्होंने जो भी मतलब घोषणाएं करी है, जिन्हें पूरा किया है, उसी पे जनता का विश्वास बना हुआ है और जनता उन्हों को चार सौ पार ले जाएगी इस बार। कोई दो राय नहीं है इसमें, सोचने की कोई बात नहीं है। जो है वो मोदी जी के साथ है।
एक दो कोई ऐसे विशेष काम जो?
नहीं, विशेष काम ऐसे कोई अजमेर की जनता के लिए विशेष काम तो जो विधानसभा के विधायक है उनके द्वारा ही होते हैं। बाकी केंद्र सरकार से आने वाले प्रोजेक्ट तो सारे पूरे हो चुके हैं।
बिल्कुल, ये देखिए, एक यहाँ पर एक अच्छी बात ये कही है कि जो यहाँ पर स्थानीय विधायक है अनीता बदेल जी, पिछले बीस साल से है और इस बार पच्चीसवां जो कि साल है वो यहाँ पर शुरू हो गया, इक्कीसवां साल शुरू हो गया उनके कार्यकाल का।
बस।
जो उनके काम है उनकी तर्ज पर उनसे खुश होकर ये bjp के जो लोकसभा प्रत्याशी है उन पर जा रहे हैं, उन पर अपना विश्वास जता रहे हैं। यहाँ पर दुकानदार हैं, उनसे बात कर लेते हैं। इस बार चुनाव कैसा देखते हैं आप?
चुनाव तो ठीक ही है और bjp प्रत्याशी आराम से जीता है क्योंकि मोदी जी का हाथ पीछे है। बाकी इस bhagirath chaudhary का ऐसा कोई काम नहीं है कि ये जीतने लायक है। बाकी मोदी जी की वजह से ये जीतेंगे, मेन कारण मोदी जी है। मोदी जी है इसलिए आगे bjp चलती जाएगी।
ठीक है,
बाकी रामचंद्र चौधरी जी का कोई लेना देना नहीं है, वो बुरी तरह से हारेगा, कोई बड़ी बात नहीं है।
कब से दुकान लगा रहे हो आप?
मैं तो मेरे पिताजी की दुकान पर बैठता हूँ।
अच्छा अच्छा, कोई अपडेट देखा आपने? सरकार कुछ आपको नया कोई प्रोजेक्ट लाए या कोई विशेष योजना है आप लोगों के लिए लाए?
हम इस सरकारी योजनाओं में सबसे ज़्यादा नौकरियों की वैकेंसी ज़्यादा दे युवाओं को, ये हम चाहते हैं। और अगर सरकारी कर्मचारी अगर पेंशन बंद करते हैं तो सबसे पहले नेताओं की बंद होनी चाहिए, क्योंकि नेताओं एक बार जीतता तो पेंशन, दो बार जीतता तो पेंशन, हर बार पेंशन क्यों ले रहा है वो? सरकारी कर्मचारी को बेचारे को पेंशन नहीं मिले। अगर तुम सरकारी कर्मचारियों को अगर पैसा दोगे तो वो पैसा बाजार में आएगा, बाजार में आएगा तो अर्थव्यवस्था सुधरेगी ना। अर्थव्यवस्था तो आप लोगों ने बिगाड़ रखी है। तो हम मोदी जी को ये कहना चाहते हैं कि भाई आगे से आगे आप सरकारी कर्मचारी ज़्यादा भरे और उनको नौकरियों की, और जो पेंशन बंद करी है बुजुर्ग आदमियों की, उनकी पेंशन वापस चालू करें, चाहे पेंशन दस हज़ार रुपये महीना ही हो।
Ajmer में जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है, चुनाव प्रचार लगातार देखा जा रहा है. कुछ और लोग भी हैं जो कि अपनी बात रखना चाहते हैं. इस बार लोकसभा चुनाव में कैसा लग रहा है आपको, कौन सी पार्टी आनी चाहिए और क्यों आनी चाहिए?
इस बार मोदी जी आने चाहिए, क्योंकि हिंदुस्तान के अंदर उन्होंने बहुत अच्छा विकास किया है और विकास अभी भी आएंगे तो करेंगे, और हर चीज़ का विचार करके ही वो विकास कर रहे हैं मोदी साहब, और मोदी ही आना चाहिए।
अच्छा, आज आप अखबार पढ़ रहे हैं तो अखबार में ऐसा क्या योजना या ऐसा क्या काम है राज्य की और केंद्र की, क्या आप बोल रहे हैं कि मोदी ही आना चाहिए? कोई एक दो काम ऐसे जिससे कि आप प्रभावित हुए हो?
नहीं, काम तो क्या है कि ऐसा है कि अब हिंदुस्तान के अंदर और राजस्थान में सब जगह अच्छा ही काम कर रहे हैं, अच्छा विकास कर रहे हैं, तो उस हिसाब से मोदी साहब ही आना चाहिए, ये बात है।
चलिए, आप बताएं अंकल, कैसे देखते हैं चुनाव को, bjp या congress या निर्दलीय?
मेरे को तो सबसे बेस्ट लग रहा है bjp सरकार सर, बहुत बढ़िया है। उसने हर जगह विकास अच्छा किया, सोशल विकास हर चीज़ का, और गरीबी को भी हटाना चाह रहा है वो, बहुत अच्छी बात है। रोज रोजगार हर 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 रंग से बहुत अच्छे लग रहा है हम लोग का उसका काम। का हम लोग मुसलमान रूप में है, मुसलमान है, हम लोग को बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है उसका काम।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मुस्तफ़ा खान।
मुस्तफ़ा खान जी, तो ये तो जो अल्पसंख्यक सोचते हैं कि ये तो bjp के जो bjp अल्पसंख्यकों के खिलाफ जाती है, ऐसा कुछ सोचते हैं?
जी। ऐसा कोई बात नहीं है, ऐसा कोई बात नहीं है। तो लोगों का समझ भावना है, वो लोग बोल सकता है, मगर हम लोगों को तो भावना मोदी जी का अभी तक तैयार है हम लोग का हर रंग से। जी सर, हम लोग उसको चाहता है दिल से, और उसने हर चीज़ का मुसलमान लोगों का विकास किया है हर रंग से, उसे कोई भेदभावना नहीं है हम लोग में आपस में। हम लोग सब है, हम लोग माता जी सामने हम लोग उसका भी सेवा करता है, हर रंग से हम लोग तैयार है उसके लिए, हर रूप से, ऐसा कोई बात नहीं है। हम लोग उसका आज भी चाहता है, कल भी चाहेगा, और आने वाला टाइम में भी चाहता ही रहेगा उसका। बहुत बढ़िया आदमी है और हिंदुस्तान में विकास करना चाह रहा है वो, बहुत बढ़िया। आपस में भेदभाव नहीं है उसमें मन में। अब लोगों का क्या है मन में वो लोग जानता है।
अच्छा, तो मुस्तफ़ मुस्तफ़ा भाई ये बताएं, जब congress सोचती है या अल्पसंख्यक सोचते हैं कि congress के अल्पसंख्यक है जो कि बिल्कुल फिक्स वोटर है, वो कहीं इधर उधर नहीं होंगे, मगर आप जो बात बोल रहे हो वो बिल्कुल अलग बोल रहे हो।
जी जी नहीं नहीं ऐसा नहीं नहीं ऐसा कोई बात नहीं। हम लोग तो हमेशा मोदी जी का साथ है, ये कोई बात नहीं है। आजकल सेवेंटी फाइव परसेंट मुस्लिम साथ है उसका, और इंशाल्लाह मालिक ने चाहा तो साथ ही रहेगा हम लोग उसका हमेशा के लिए। हम लोग ऐसा कोई बात नहीं है, हम लोग का भेदभाव है ही नहीं, ना करना चाहता है हम लोग।
तो ये आप कह रहे हो कि bjp मुसलमानों के साथ है?
बिल्कुल साथ है, बिल्कुल साथ है, सब साथ था भी, साथ रहेगा, साथ होगा भी। ये विकास करवाया उन्होंने, क्या चीज़ का कमी किया उसने? कोई चीज़ का कमी है ही नहीं, हम लोग सब ठीक है।
आप लोगों को क्या दिया?
क्या चीज़ का क्या दिया, सबका सही है। क्या जो सबको दिया वो अपन को भी दिया, अपन को क्या चाहिए? रोजी रोजगार वो दे रही रहा मालिक।
कुछ और लोग भी हैं, अधिवक्ता हैं, देखिए जो एक विद्वान यहाँ पर माने जाते हैं. इस बार लोकसभा चुनाव में कैसा देख रहे हैं आप?
बहुत बढ़िया साहब, साढ़े पाँच लाख से हम जीतेंगे हम।
और मोदी जी ने गरीबों के लिए बहुत कुछ किया है। मोदी जी ने क्या नहीं किया? जनधन योजना, बिना पैसे खाता हो रहा है, बिना बिना यूजुअल योजना, हर आदमी गरीब को हर घर घर हर गरीब के घर घर तक पानी पहुंचाया, हर घर हर घर को हर गरीब को घर दिया। यहाँ तक कि अल्पसंख्यक सब बराबर है। अल्पसंख्यक मोदी जी का मन में ऐसा कुछ भी नहीं है, वो तो congress भ्रमित करी है। congress ये चाहती है कि किस तरह से हमारे हम सत्ता में, मोदी जी चार सौ प्लस आएंगे, चार सौ इक्कीस बाईस सीटें आएगी पूरे भारत में। और हमारे जो हमारे जो कैंडिडेट हैं भागीरथ जी, वो एक अच्छे व्यक्ति हैं, सीधे व्यक्ति हैं, सादगी वाले हैं और साढ़े पाँच लाख वोटों से जीतेंगे। congress तो एक तरह से ख़त्म हो गई। वंस अपॉन ए टाइम, जैसे हम छठी क्लास में कहानी पढ़ते थे, वंस अपॉन ए टाइम वो स्थिति हो गई congress की। एक कोई एक कोई जंगल में शेर था, वो सो रहा था, वो वाली बात हो गई। congress ख़त्म है बिल्कुल। और congress तो एक मतलब डूबती नहीं है। congress वाले सब bjp में आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं? जान जब उनको मालूम है हमारे यहाँ पे कुछ होना जाना है नहीं। हमारे वार्ड में देख लो आप, जब से वीर कुमार जी थे, जब से bjp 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 आज हमारा पूरा वार्ड bjp का है। हमारा उमंग अग्रवाल को देख लो, मुकेश को देख लो, जो भी है। अभी हमारे ये जो भाई है जो बैठा था, जो उसने कहा कि तीन सौ सत्तर हटने से, ये जम्मू कश्मीर का रहने वाला है, तीन सौ सत्तर हटने से इसको काफ़ी फ़ायदा हुआ है, ये आराम से जा सकता है, आ सकता है, आतंकवादियों का डर खत्म हो गया है, देश में जमीन जायदाद खरीद सकता है।
जमीन जायदाद खरीद सकते हैं।
देश में आज रहने की आदमी जम्मू कश्मीर में पहले जाते हुए डरता था, अरे मैं वापस आऊँगा नहीं आऊँगा, वो सब स्थिति खत्म हो गई।
बिल्कुल, यहाँ पर देखिए धारा तीन सौ सत्तर जो हटी है उससे काफ़ी लोग आ, खुश हो रहे हैं। जैसा कि मुश्ताक भाई ने बताया था, वो जम्मू कश्मीर से हैं, अजमेर में रह रहे हैं और इनको कोई
मुश्ताक मुश्ताक भाई पिछले तीस वर्षों से रह रहा है यहाँ पे आराम से। इसके लड़के भी बड़े हो गए, इसके लड़के की शादी भी हो गई, इसकी लड़की ने यहाँ एजुकेशन ली, इसकी लड़की भी सेट हो गई, डॉक्टर क्षेत्रवाल के इसकी लड़की जाती है आराम से। इनको उज्ज्वल योजना का फ़ायदा मिला, इनको गरीबों को इनको घर का फ़ायदा मिला, इनको जनधन योजना का फ़ायदा मिला। आज इनके पास बी पी एल है, सब कुछ है इनके पास। ऐसा कुछ नहीं है कि भाई अल्पसंख्यक को बी पी एल नहीं, अल्पसंख्यक को बी पी एल है, सब है। सारी सुविधाएं जो जनरल लोगों के लिए होती है वो होती है। आज अपने अपने जो भारत में जो भी मोदी जी कर रहे हैं वो एक आर्थिक रूप से जो वास्तव में गरीब है उसी को मदद मिलनी चाहिए। इसमें कोई नहीं है कि कोई अल्पसंख्यक हो, कोई जनरल कास्ट का, सबके लिए ओवरऑल इक्वल। आज कोई देश में अगर कोई आदमी कोई ले सकता डिसीजन, जैसे घर का मुखिया होता है डिसीजन लेता है, वो मोदी ले सकता है, बाकी तो कुछ नहीं है, बेकार है सब। अगर मोदी जी के समय देश आगे बढ़ेगा, क्योंकि मोदी जी को अनुभव है, क्योंकि जो मोदी वो इंसान है जिस इंसान ने सड़क पर सोया, जो इंसान ने हिमाचल के पहाड़ियों में जाके वहाँ पे तपस्या की, जो इंसान ज़मीन से जुड़ा है उसको मालूम है कि आम जनता को क्या चाहिए। आज आज भारत में कोई बता सकता है जो घर घर में कचरा आता है, कचरे की गाड़ी आती है, पहले कचरे की लड़ाई होती थी, कचरा डालो कचरा डालो कि ये तुम्हें हमारा कचरा हमारे दौड़ के आ गया, कचरे के लिए केस होते थे, कोर्ट केस होते थे, झगड़े होते थे। आज कचरे का पूरा समाधान कर दिया। अरे।